स्वागत है दोस्तों आपका R2studyteam पर। मैं आपके साथ रामकुमारी राजपूत। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ संस्कृत के क्वेश्चन लाई हूँ दोस्तों, class 10th के वार्षिक पेपर के लिए important question लेके आई हूँ। दोस्तों ये आपका पेपर है, वार्षिक पेपर के लिए बहुत important question है। इन क्वेश्चन को आप एक बार जरूर पढ़कर जाइएगा। आपका पूर्णांक रहेगा 80 नंबर का। नंबर 1 पर ये दिए गए हैं विकल्प आपको, इनको आपको अच्छे से तैयार करके जाना है दोस्तों। सभी क्वेश्चन को इनको आपको बिल्कुल अच्छे से पढ़कर जाना है, जिससे कि इस पेपर से दोस्तों आपको वार्षिक पेपर में बहुत हेल्प मिलेगी। बहुत क्वेश्चन इसी पेपर में से आपको वार्षिक पेपर में देखने को मिलेंगे। दोस्तों इस पेपर को बिल्कुल अच्छे से कीजिएगा, बिल्कुल इसी प्रकार आपको पेपर वहाँ पर देखने को मिलेगा, लेकिन क्वेश्चन कुछ चेंज रहेंगे, इसी प्रकार आएंगे आपको। देखो ये दिए गए हैं सात ओटी, आपको इस पर विशेष ध्यान देना है। संस्कृत में ओटी बहुत अच्छे से करना है आपको। 7 नंबर की वो दी गए हैं, 7 ये दी गए हैं आपको। 32 नंबर की ओटी आएंगी। ये विकल्प है, इसको बिल्कुल अच्छे से याद कीजिएगा। प्रत्यय संधि विच्छेद कर कर जाना है आपको, संधि विच्छेद संधि करके जाना है, और संधि विच्छेद भी आएंगी, समास आएंगे, समास आएंगे, समास विग्रह करने आएंगे। और आपको प्रत्यय उपसर्ग, प्रत्यय उपसर्ग लटलकार कर कर जाना है। कोई 4 श्लोक कीजिएगा दोस्तों, आपको ऐसे 4 श्लोक याद करना है। उसमें कोई 2 श्लोक लिखने को आएंगे आपको जो कि पेपर में ना दिए गए हों, ऐसे श्लोक आपको लिखना है जो कि पेपर में ना पूछे गए हों, उनको से हटकर श्लोक करना है आपको। वो श्लोक याद कर कर जरूर जाइएगा आप। ये क्वेश्चन है आपको, इन सभी क्वेश्चन को अच्छे से करना है। 6 नंबर के विकल्प आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ये आपकी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको जरूर पढ़कर जाइएगा दोस्तों। पर्यायवाची विलोम शब्द आपको जो कि इनका बहुत अच्छे से रिवीजन करना है और आपकी पेपर की तैयारी बहुत अच्छी हो चुकी होगी। आपके वार्षिक पेपर स्टार्ट हो रहे हैं 18 फरवरी से। पहला पेपर आपका हिंदी का है, मैंने हिंदी का पेपर भी आपको डाल दिया है, यदि आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। मैं आपको class 10th के ऑल सब्जेक्ट के पेपर के important question बताऊंगी दोस्तों आपको। उसमें से 80 में से आपको इस पेपर में से वार्षिक पेपर में 30 नंबर का इसी पेपर में से आपको देखने को मिलेगा। बिल्कुल आपको इसको अच्छे से करके जाइएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट question है। आपने अभी तक पढ़ लिए होंगे, लेकिन इनको और भी अच्छे से कर कर जाना है। क्वेश्चन आंसर है आपके, एक वाक्य में उत्तर लिखना है आपको। यहाँ पे ये क्वेश्चन दिए गए हैं आपको, दो दो नंबर के क्वेश्चन है दोस्तों। पूरा रिवीजन कर कर जाइएगा, आपने तैयारी तो पूरी कर ली होगी, इस पेपर को जरूर पढ़कर जाइएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट question है ये। इस पेपर को आप पूरा सॉल्व करना दोस्तों।
पेपर को अच्छे से पढ़कर जाइएगा दोस्त, शुद्ध शुद्ध वाक्य भी पढ़कर जाइएगा। ये आपको पेपर में अवश्य देखने को मिलते हैं। दो नंबर के दिए गए हैं इसमें आपको। यह है और क्लास ट्वेल्थ की। मैंने हिंदी का पेपर आपको करवा दिया है, क्लास टेंथ का हिंदी का पेपर करवा दिया है, important question. यदि आप नहीं देखें तो प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हो। मैंने आपका साइंस का भी पेपर करवा दिया है, और नहीं देखे आप इन पेपर को ज़रूर एक बार पढ़कर जाइएगा पेपर देने से पहले। दोस्तों आपको इसमें से बहुत क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो पेपर मैं आपको करवा रही हूँ। दोस्तों मैं ये नहीं कह रही कि ये वार्षिक पेपर है, लेकिन important question है ये, आपको ज़रूर इसमें से मैं करवा रही हूँ, इसमें से क्वेश्चन आपको तीस नंबर का ज़रूर देखने को मिलेगा। और मैं आपका संस्कृत का एक और पेपर करवाऊंगी। मैं आपको वार्षिक पेपर में अस्सी में से अस्सी नंबर लाने में बहुत हेल्पफुल होंगे। दोस्तों संस्कृत में बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं, आप बहुत अच्छे से तैयारी करना है आपको, इसको लिख लिख कर ज़्यादा देखना है, ठीक है दोस्तों। याद रखता आंसर संस्कृत बहुत सरल शब्द सब्जेक्ट है दोस्तों। सब्जेक्ट तो सभी सरल होते हैं, लेकिन संस्कृत में बहुत कम लिखना पड़ता है, बहुत सरल रहता है दोस्तों आपको, इसलिए बहुत अच्छे से याद कर कर जाना है इसको, इसका बहुत अच्छे से रिवीजन करिएगा। और दोस्तों आपको मैंने इसके मॉडल पेपर भी करवा दिए हैं, क्लास टेंथ के एंड क्लास ट्वेल्थ के मॉडल पेपर भी करवा दिए हैं, मैंने प्रश्न बैंक भी सॉल्व करवा दी है पूरी। और मैंने आपके लिए प्री बोर्ड था, प्री बोर्ड पेपर का भी मैंने आपको लिखना बताया था कि किस प्रकार के और स्टूडेंट कैसे लिखते हैं, मैंने आपको लिखने का तरीका भी बताया है कॉपी में लिखा हुआ। यदि आपने नहीं देखा तो आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हो। ये आपके तीस क्वेश्चन आएंगे, इसमें आपको तीस क्वेश्चन आएंगे। ये फिल इन द ब्लैंक है, खाली स्थान है, ये श्लोक है, मैंने आपके लिए बोला था श्लोक जरूर कर कर जाना जो कि आपके पाठ्यक्रम में न दिया गया हो। अवकाश पत्र कर लेना दोस्तों, वैसे तो आपने अवकाश पत्र कर ही लिया होगा। आप क्वेश्चन नंबर तेईस पर दिया है निबंध, इसमें से चार नंबर का आपको निबंध आएंगे, चार नंबर मिलेंगे दोस्तों आपको निबंध में। संस्कृत भाषा का निबंध आप जरूर कर कर जाइएगा। वहाँ कवि कालिदास जी का भी करके जाइए, संस्कृत भाषा का जरूर करके जाइएगा। और कर आपने अभी तक तो बहुत से कर लिए होंगे, लेकिन आपको ये दोनों क्वेश्चन जरूर कर कर जाना है। ये पेपर में से आपको देखने को जरूर मिलेगा, इनमें से एक आपको, इसलिए आपको अच्छे से पढ़कर जाना है। आपके अस्सी में से अस्सी नंबर मिलेंगे दोस्तों। संस्कृत में आपको अस्सी में से अस्सी नंबर लाना है तो आप और क्वेश्चन इनको अच्छे से करिएगा। मैं आपके लिए और क्वेश्चन लाऊंगी संस्कृत के, ठीक है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो।